francis ngannou ने टाइसन फ्यूरी के साथ बॉक्सिंग फाइट करके कितने पैसे कमाए, बॉक्सर को इन जनरल कितने पैसे मिलते हैं, एक UFC फाइटर को इन जनरल फाइट करने के कितने पैसे मिलते हैं, फाइटर्स को पैसे दिए जाते हैं, UFC कैसे पे करती है, सारी चीजों के बारे में इस वीडियो के अंदर बात होगी। लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा UFC और कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। भाई UFC के फाइटर्स को कैसे पे किया जाता है, बॉक्सर्स को कैसे पे किया जाता है, इसके ऊपर ऑलरेडी काफी सारी वीडियोस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। तो इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में बात करेंगे कि Francis Ngannou versus Tyson Fury की फाइट में किसको कितना पैसा मिला और कैसे कैसे पे आउट किया जाता है बॉक्सर्स को। इस फाइट के अंदर किसको कितने पैसे मिले उसको जानने से पहले आपको समझना होगा कि एक टोटल अर्निंग में कितने पार्ट्स होते हैं, कितने तरीकों से पैसे कमाए जाते हैं बॉक्सिंग फाइट के अंदर। सबसे पहले जो अर्निंग का सोर्स आप सबको दिमाग में आएगा वो डेफिनेटली होगा स्टेडियम की टिकट्स जो खरीदते हैं लोग, जो एरिना में देखने जाते हैं वहां पर जो टिकट्स खरीदते हैं उसके जो प्राइसेस होते हैं वो ऑब्वियसली फाइटर्स को पे किया जाता है, उससे एक कट दिया जाता है फाइटर्स को। ये तो हो गया एक जनरल तरीका, बट यहाँ पर आज के मॉडर्न टाइम में ये कोई बहुत बड़ा इनकम सोर्स नहीं होता है आजकल की फाइट्स के लिए। आजकल की फाइट्स के लिए जो सोर्स होता है वो होता है online pay per view sales. Online जो दुनिया भर के लोग इस इवेंट को देखते हैं वो भी पैसे दे के खरीदते हैं। हालांकि इंडिया के अंदर हम उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है ये pay per view model, but foreign वाले कंट्रीज जैसे यूरोप, अमेरिका वगैरह में लोग यहाँ पर एक फाइट देखने के आठ आठ हज़ार रुपए देते हैं, तो उनको वो एक फाइट देखने के लिए आठ हज़ार रुपए पे करने होते हैं और ये बोला जाता है एक पेपर व्यू सेल। और यहाँ पर पूरी तरीके से क्लियर रिपोर्ट तो नहीं आई है, बट यहाँ पर कहा जा रहा है Tyson Fury versus Francis Ngannou की जो फाइट हुई है उसमें 12 मिलियन डॉलर्स की इन्होंने टिकट सेल करी है, जो कि यहाँ पर स्टेडियम में टिकट सेल करी और around 1.5 million pay per view sales करी। तो दुनिया भर में 15 लाख लोगों ने आठ हजार रुपए देके Francis Ngannou versus Tyson Fury की बॉक्सिंग फाइट को देखा है। यहाँ पर टोटल रेवेन्यू जो इस पूरे इवेंट से जनरेट हुआ है वो अराउंड 125 मिलियन डॉलर्स का जनरेट हुआ है, अगर 1.5 मिलियन पेपर व्यू सेल्स यहाँ पर करे गए हैं और ये नंबर सही है तो, क्योंकि इंडियन करेंसी में अगर देखा जाए तो 800 करोड़ से भी ज्यादा है। साथ ही साथ बॉक्सिंग के अंदर यहाँ पर स्पॉन्सरशिप मनी भी इन्वॉल्व होती है, जो बॉक्सर फाइट कर रहा होता है उसके जो पैंट्स पे जहाँ पर स्पॉन्सर्स एडेड होते हैं, जैसे एक बहुत पॉपुलर स्पॉन्सर है फ्लॉयड मेवेदर को हबलॉट वॉचेस की कंपनी स्पॉन्सर करती है, तो उनकी भी एडिशनल यहाँ पर इनकम डाली जाती है जो कि भी यहाँ पर एडेड होगी। तो मैंने आपको बता दिया कि टोटल इवेंट से कितने पैसे कमाए गए। अब बात करते हैं यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट में किसको कितने पैसे मिलेंगे वो डिवाइड होता है। अब देखिए यहाँ पर पैसे किसको कितने मिलते हैं ये डिपेंड करता है हमेशा पॉपुलैरिटी के हिसाब से। अगर आपका अपोनेंट बहुत ज्यादा पॉपुलर है तो आपके अपोनेंट को ज्यादा पैसे मिलेंगे, भले वो जीते या हारे। अब इसका एक एग्जांपल आप सबको बताता हूँ। यहाँ पर हबीब वर्सेस मैकग्रेगर की फाइट हुई थी UFC के अंदर, बट यहाँ पर भले हबीब उस फाइट को जीत गए थे, कॉनर मैकग्रेगर को उस फाइट के अंदर ज्यादा पैसे मिले गए थे, इनफैक्ट डबल से भी ज्यादा मिले थे जितने हबीब को मिले थे, इवन दो वो उस फाइट को हार गए थे। जो जितनी टिकट सेल कराएगा, जिसकी जितनी स्टार पावर होगी उसको उतने पैसे मिलेंगे और ये सारी चीजें कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नेगोशिएटेड होती है। Francis Ngannou versus Tyson Fury का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें यहाँ पर डिटेल्स ये निकल के आई है कि फ्रांसिस एनगानू को एटलीस्ट 10 मिलियन डॉलर्स दिए जाएंगे, मतलब यहाँ पर 80 करोड़ रुपए गारंटीड है। फ्रांसिस एनगानू को 80 करोड़ रुपए इस फाइट के अंदर दिए ही जाएंगे। और यहाँ पर टाइसन फ्यूरी का जो कॉन्ट्रैक्ट कहा जा रहा है वो अराउंड 30 से 40 मिलियन का गारंटीड बेस पे है, मतलब थर्टी मिलियन डॉलर्स तो टाइसन फ्यूरी को इस फाइट से मिलेंगे ही मिलेंगे, चाहे वो इस फाइट को जीते या हारे। मतलब आप समझ सकते हो, एक फाइट करने के 200 करोड़ से भी ज्यादा इंडियन रुपीस में गारंटीड मिले हैं। इसके ऊपर पेपर व्यू सेल्स के भी कट आपको मिलेंगे, उसके बाद आपको टिकट सेल्स से भी पैसे मिलेंगे, स्पॉन्सरशिप का अलग पैसा होगा। तो इसको आप डबल से ट्रिपल मान सकते हो कि टाइसन फ्यूरी ने अर्न किए हैं। और जितने यहाँ पर फ्रांसिस एनगानो ने जो टेन मिलियन डॉलर्स अर्न किए, आप समझ सकते हो twenty five to thirty million dollars यहाँ पर फ्रांसिस एनगानो का भी टोटल अर्निंग हो सकता है इस इवेंट से। तो ऑब्वियसली यहाँ पर बहुत ही ज्यादा पैसे कमाए यहाँ पर फ्रांसिस एनगानो और टाइसन फ्यूरी दोनों ने। भले फाइट का यहाँ पर डिसीजन थोड़ा कंट्रोवर्शियल गया, कोई जीते कोई हारे, but at the end of the day अगर आप देखने जाओगे तो दोनों ही यहाँ पर विजेता है, दोनों ने ही बहुत ज्यादा पैसे कमाए। अब बात करते हैं यहाँ पर फ्रांसिस एनगानो की। अब हम सबको ये चीज पता है कि फ्रांसिस एनगानो बॉक्सिंग फाइट करने से पहले यूएफसी के भी चैंपियन रह चुके हैं और यूएफसी में भी फाइट करते थे। तो यूएफसी में फ्रांसिस एनगानो को कितने पैसे मिलते हैं? तो जो आपको मैंने गारंटीड पर्स बताया, जो 10 मिलियन डॉलर्स कॉन्ट्रैक्ट में गारंटीड दिए गए फ्रांसिस एनगानो को, वो जो गारंटीड पर्स उनका यूएफसी के अंदर था जब उन्होंने टाइटल जीता था तो वो था फाइव हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स, मतलब कि पांच लाख डॉलर यानी कि चार करोड़ रुपए। यूएफसी के अंदर फ्रांसिस एनगानो का गारंटीड पर्स सिर्फ चार करोड़ रुपए का था। और यूएफसी के अंदर अगर आपको लग रहा होगा पेपर व्यू सेल्स वगैरह दिए जाएंगे, तो ये उस फाइट का मैं बता रहा हूँ जब फ्रांसिस एनगानो चैलेंजर थे, तो चैलेंजर को पेपर व्यू पॉइंट्स और टिकट सेल्स में से कोई भी पॉइंट्स नहीं दिए जाते। यूएफसी के अंदर सिर्फ चैंपियंस को वो चीजें दी जाती हैं, वो भी बहुत ज्यादा नहीं होता है। यहाँ पर अगर दोनों का पेपर व्यू सेल्स वगैरह भी निकाल के जो फ्रांसिस एनगानो ने अपना टाइटल डिफेंस करा था सिरिल गान के अगेंस्ट, उनके अगेंस्ट भी माना जाता है कि उनको सिर्फ 1.5 से 2 मिलियन डॉलर्स के अराउंड ही टोटल रेवेन्यू हुआ था यूएफसी में अपना टाइटल डिफेंड करते हुए भी। स्पॉन्सरशिप का जो पैसा होता है वो यूएफसी के अंदर अलाउड नहीं होता है, क्योंकि यूएफसी के जो भी फाइटर्स होते हैं वो अपनी पैंट्स पे कोई भी स्पॉन्सरशिप नहीं डाल सकते, क्योंकि यूएफसी की एक एक्सक्लूसिव स्पॉन्सरशिप डील हो रखी है वेनम के साथ। वेनम अपनी तरफ से पंद्रह से बीस हजार डॉलर दे देता है फाइटर्स को हर फाइट के अंदर फाइट करने के, बट उसके अलावा आप कोई भी स्पॉन्सर नहीं ले सकते हो यूएफसी की फाइट के टाइम पर। अगर आप फ्रांसिस एनगानो की यूएफसी के अंदर चैंपियन होने के बाद भी और जीतने के बाद भी उनकी मैक्स टू मैक्स अर्निंग भी डालोगे तो वो कभी भी टेन मिलियन डॉलर्स के आसपास भी नहीं होने वाली थी। हालांकि ये न्यूज निकल के आई थी कि फ्रांसिस एनगानो के लेटेस्ट कॉन्ट्रैक्ट में उसको एट मिलियन डॉलर्स ऑफर करे थे यूएफसी ने एक फाइट के, बट उसमें बहुत सारी चीजें एडेड थी कि वो फाइट अगर हारता है तो उसको कम मिलते वगैरह वगैरह चीजें उसमें एडेड थी। भाई एक और चीज यहाँ पर आप सबको एक्सप्लेन कर दूं, बहुत सारे लोगों को ये मिसकंसेप्शन रहता है कि बॉक्सिंग एक बहुत पुराना स्पोर्ट है इसलिए उसमें इतने ज्यादा पैसे मिलते हैं, उसके लोग ज्यादा टिकट्स खरीदते हैं, उसके ज्यादा पेपर व्यू सेल्स होते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर पेपर व्यू सेल्स और टिकट सेल्स के हिसाब से देखा जाए तो यूएफसी के भी सेल्स उतने ही होते हैं, अराउंड नाइन हंड्रेड थाउजेंड, नौ लाख से एक मिलियन डॉलर्स के अराउंड के पेपर व्यू सेल्स यूएफसी भी करती है। और सिमिलरली अगर बॉक्सिंग के भी देखा जाए तो उसके भी around six hundred seven hundred thousand pay per view sales होते ही रहते हैं जनरल बड़े बड़े इवेंट्स की। पॉपुलैरिटी, टिकट सेल्स और पेपर व्यू सेल्स के हिसाब से दोनों ऑर्गेनाइजेशन बॉक्सिंग और यहाँ पर UFC दोनों ही काफ़ी ज़्यादा सिमिलर चल रही हैं आज के टाइम पे, कोई भी बहुत पुराना होने के कारण इसके कारण नहीं है। ये पे की डिस्क्रिपेंसी है, ये बहुत सारे रीजंस के कारण अफेक्ट करती है UFC के अंदर, क्योंकि UFC एक प्राइवेट कंपनी है। साथ ही साथ बॉक्सिंग के अंदर मोहम्मद अली एक्ट आता है, तो इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो अलग से भी बनाया जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर बनाऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब आप सबको चाहिए कि मैं डिटेल में आप सबको एक्सप्लेन करूं कि ये पे डिफरेंसेस क्यों होते हैं, तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। टिल then अगर ये वाला वीडियो पसंद आए हो तो इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। टिल then मिलता हूं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.